दोस्तों, मोदी जी के लिए आगे कुआं तो पीछे खाई है, क्योंकि राजनीति जब जुआ की तरह खेला जाए तो यही हाल होता है। हाईकोर्ट और सुप्रीम कोर्ट दोनों जगह से अरविंद केजरीवाल को झटका तो लगा। सुप्रीम कोर्ट 29 अप्रैल के बाद सुनवाई शुरू करेगा। दिल्ली हाईकोर्ट ने 23 अप्रैल तक केजरीवाल की न्यायिक हिरासत को बढ़ाई है और अगर 25 मई तक अरविंद केजरीवाल जेल में रहते हैं तो यह साबित हो जाएगा कि मोदी जी ने अपने पैर पर ही कुल्हाड़ी मारी है। अरविंद केजरीवाल मामले में केजरीवाल से ज्यादा तो मोदी जी फंस गए हैं, क्योंकि जो खेल सब खेलना चाहते थे उस पर केजरीवाल ने नहले पे दहला चला है। अब मोदी चाहेंगे तो भी केजरीवाल को जेल से छुड़वा नहीं सकते। अब कुछ भी मोदी के हाथ में नहीं रहा। बताएंगे आगे आपको पूरा मामला क्या है, तो वीडियो में आखिर तक बने रहिएगा और वीडियो को ध्यान से देखिएगा, सुनिएगा। नमस्कार, स्वागत है आप सभी का देशनीति पर। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे अपील करूंगी कि देशनीति को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को जरूर प्रेस करें।
देशनीति, केवल सच्ची और पक्की खबरें।
छठे चरण का मतदान 25 मई को होगा। 19 अप्रैल से चुनाव शुरू होने जा रहा है। इस 25 मई को दिल्ली की 7 सीटों पर दिल्ली की जनता वोट डालेगी। अगर तब तक तब तक केजरीवाल जेल में ही रह जाते हैं तो 7 में से 7 सीटें आम आदमी पार्टी के खाते में जाएगी। ये गारंटी तो जनता दे रही है। सर्वे में यह रिपोर्ट सामने आया कि अगर 25 मई के दिन अगर केजरीवाल जेल में ही बंद रहते हैं तो उस दिन वोटिंग सिर्फ सिर्फ केजरीवाल के नाम पर डाले जा, डाले जाएंगे और जनता उनके नाम पर वोट डालेंगी। और मोदी जी इसमें किस तरह से फंस गए हैं वो बताएंगे। पहले आप जान लीजिए कि Delhi Court और Supreme Court में क्या कुछ हुआ। दिल्ली शराब नीति घोटाले, कथित दिल्ली शराब नीति घोटाले से जुड़ी मनी लॉन्ड्रिंग मामले में आरोपी मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल की मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही है, ऐसा मीडिया रिपोर्ट कर रही है। अब दिल्ली के राउज एवेन्यू कोर्ट ने उनकी न्यायिक हिरासत को 15 अप्रैल से बढ़ा करके 23 अप्रैल तक कर दी है। केजरीवाल को 15 दिन की न्यायिक हिरासत पूरी होने के बाद सोमवार को दिल्ली की राउज एवेन्यू कोर्ट के समक्ष वो पेश हुए थे। सुनवाई के बाद अदालत ने 8 दिन के लिए उनकी न्यायिक हिरासत को और बढ़ा दिया। अब उन्हें 23 अप्रैल तक जेल में रहना होगा, यानी 19 अप्रैल से ऑलरेडी चुनाव शुरू हो जाएगा, 23 अप्रैल तक वो जेल में बंद रहेंगे, ये तय है।
सुनवाई के बाद अदालत ने उनकी जुडिशियल कस्टडी बढ़ाते हुए कहा कि सह आरोपी को 23 अप्रैल तक न्यायिक हिरासत में रखा जाएगा। वहीं दूसरी ओर केजरीवाल की स्पेशल लीव पिटीशन यानी एसएलपी याचिका पर सुनवाई करते ही ईडी को नोटिस जारी किया गया। अदालत ने जांच एजेंसी से केजरीवाल की गिरफ्तारी पर 24 अप्रैल या उससे पहले अपना जवाब दाखिल करने के लिए निर्देश तो दिया। साथ में ईडी के जवाब के बाद 27 अप्रैल तक केजरीवाल को अदालत के सामने अपना प्रत्युत्तर देना होगा। हालांकि केजरीवाल को चुनाव में प्रचार के लिए कोई राहत नहीं मिली है। केजरीवाल की इस याचिका पर अब सुप्रीम कोर्ट 29 अप्रैल को सुनवाई करेगी। केजरीवाल के तरफ से पेश हुए वकील अभिषेक मनु संघवी ने कहा था कि मैं कुछ फैक्ट्स आपके सामने रखना चाहता हूं जनाब, सुप्रीम कोर्ट में उन्होंने कहा, जो कोर्ट को चौंका देगा। वहीं जस्टिस खन्ना ने कहा, हमें नोटिस जारी करने दीजिए। संघवी ने कहा, तारीख थोड़ा थोड़ी पास रखिए ना, ये शुक्रवार को रखिए। जस्टिस खन्ना ने कहा कि हम आपको करीब की तारीख दे सकते हैं, लेकिन वो तारीख नहीं दे सकते हैं जो आपको चाहिए। संघवी ने कहा कि हम केवल ये कह रहे हैं कि ये गिरफ्तारी सामान्य नहीं है। केजरीवाल का नाम ईसीआईआर या चार्जशीट में नहीं है, सिर्फ 15 बयान है। गिरफ्तारी केवल इसीलिए थी ताकि केजरीवाल चुनाव ना कर पाए, चुनाव ना लड़ सके। तो वहीं सॉलिसिटर जनरल यानी सरकार की तरफ से, ईडी की तरफ से जो वकील पेश हुए, उनका कहना था कि हम इस दलील का विरोध करते हैं। तो वहीं जस्टिस खन्ना ने इतना साफ कर दिया कि 29 अप्रैल से शुरू हो रहे हफ्ते में ही सुनवाई करेंगे, यानी 29 अप्रैल से पहले सुनवाई नहीं होगी। अब माना जा रहा है कि केजरीवाल जो चाहते थे वही हुआ है। केजरीवाल अभी जेल से बाहर आना चाहते भी नहीं थे और जो मोदी जी नहीं चाह रहे हैं वही हो रहा है, क्योंकि पॉलिटिकल एक्सपर्ट्स दावा कर रहे हैं कि मोदी जी खुद केजरीवाल को बेल दिलाना चाहते हैं, लेकिन अब कोर्ट नहीं मान रहा और केजरीवाल भी निकलना नहीं चाह रहे हैं, क्योंकि राजनीति में जो दिखता है वो ही बिकता है। जनता को क्या दिख रहा है? पहला कि चार्जशीट में केजरीवाल का नाम नहीं है, केजरीवाल को जबरदस्ती जेल में डाला गया सवाल पूछने के बहाने। तीसरा, उनकी पार्टी सड़क पर अपनी नेता की रिहाई की मांग कर रही है। इलेक्शन से पहले ये सब कुछ जहां मोदी को फायदा पहुंचाता, वही बड़ा नुकसान पहुंचा दिया। ईडी के फाउल प्ले ना मोदी जी के लिए उल्टा पड़ गया। मैं संघर्ष के लिए तैयार हूं, दिल्ली के बेटे अरविंद केजरीवाल जी को जेल में अपनी नहीं बल्कि जनता की चिंता है। यही प्रोजेक्ट आम आदमी पार्टी कर रही है। उन्होंने कहा कि मेरी चिंता मत करो, यानी जो केजरीवाल हैं वो जेल से ये कह रहे हैं कि मेरी चिंता मत करो, मैं संघर्ष के लिए तैयार हूं। जेल से हुंकार केजरीवाल भर रहे हैं और सारा कुछ मोदी के खिलाफ जाता हुआ नजर आ रहा है। ये पता मोदी जी को भी है। ईडी अब बैकफुट पर नहीं आ सकती, क्योंकि अगर ईडी बैकफुट पर आ गई तो वहां भी केजरीवाल हीरो और मोदी जी जीरो साबित हो जाएगा।
यानी मोदी के लिए आगे कुआं है तो पीछे खाई है, क्योंकि मोदी जी को पता है अगर केजरीवाल छूट गए तो वो उनकी बेइज्जती है। अगर केजरीवाल दिल्ली में जिस दिन वोट डाले जाएंगे यानी 25 मई, उस दिन तक अगर केजरीवाल अंदर रहे तो जनता के आगे फिर से केजरीवाल ही हीरो होंगे और मोदी जी जीरो बन जाएंगे। यही होता है, जैसे मैंने आपसे शुरू में कहा कि जब आप जनता की सेवा को जुआ खेल समझ ले तब एक नहीं एक ना एक मौके पर आपको सब कुछ गंवाना पड़ता है और वही हाल आज भारतीय जनता पार्टी और नरेंद्र मोदी का है। इस विषय को आप किस तरह से देखते हैं? क्या लगातार केजरीवाल के खिलाफ Rouse Avenue court, Delhi high court, supreme court ने जिस तरह से केजरीवाल के लिए अभी बाहर निकलना या बेल या किसी तरह की राहत से ये तमाम कोर्ट्स मुंह मोड़ते हुए नजर आ रहे हैं, क्या वो केजरीवाल को फायदा पहुंचा रहा है और नरेंद्र मोदी को झटका दे रहा है, नरेंद्र मोदी को नुकसान पहुंचा रहा है? आपको क्या लगता है, आपकी राय इस पर क्या है? कमेंट कर अपनी राय हमारे साथ शेयर कीजिएगा। बाकी किस तरह से ईडी के फाउल प्ले ने नरेंद्र मोदी को डुबाया है, खुद उनकी मशीनरी जो उनके लिए काम कर रही है वही जांच एजेंसी ने नरेंद्र मोदी की सत्ता वापसी पर एक बड़ा प्रश्न चिन्ह खड़ा कर दिया है। यह आपने वीडियो में देखा होगा। इस विषय पर आपकी टीका टिप्पणी मैं जरूर जानना चाहूंगी, क्योंकि आपकी हर एक राय हमारे लिए बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि जनता की राय हमारे लिए सबसे ऊपर है। ऐसे में सामने चुनाव है, इसीलिए हर एक जनता अभी मायने रखती है, हर एक जनता की टीका टिप्पणी राय जो है मायने रखता है। ऐसे में आप हमारे साथ जुड़िए, देशनीति को अपना सपोर्ट दे, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हर एक रिपोर्ट को पूरा देखने के बाद अगर आपको रिपोर्ट पसंद आता है तो एक लाइक जरूर कीजिए, वीडियो को आगे अलग-अलग सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर शेयर जरूर कीजिए। बहुत-बहुत शुक्रिया। जय हिंद, जय भारत।